1 inch is enough. के सिए नहीं हुपा और होड़ीके साइज हे लिए वागा आधे कacji इसके लाबा औरमें नहीं हून इस के पर एक दू नहीं है जिस तरह से हम इसे सूच रहे हैं जिस तरह से हम camera sensor के size को measure करते हैं अगर उसे हम diagonal ही वापते हैं तो यह size होगा actual one inch sensor का और यह size है उस sensor का जिसे companies one inch का नाम देती हैं और इसकी diagonal around 16 mm है जबकि one inch around 25 mm का होता है अब इतना difference होने के बाद भी companies इसे one inch का नाम क्यों देती है वैल इसका जवाब हमें मेलेगा आज से 50 स sensing area यानि photo sensitive area जिसे हम sensor भी बोलते हैं यह उस tube के inner diameter के अंदर होता था लेकिन image sensing area के साथ साथ glass की thickness को भी include करते हुए इस tube के outer diameter को इसका size माना जादा था और आज जो so called one inch sensors है उन्हें यह नाम इसलिए मिला है क्योंकि अगर उन्हें हम उसी तरह की old school vacuum tube के अंदर fit करेंगे तो उस tube का outer diameter 1 inch होगा यानि इस measurement का actual size से कोई लेना देना नहीं है यह तो कुछ ऐसा ही हो गया कि मैं आपसे बोलू कि अभी मेरा weight 70 kg है क्योंकि 12 साल की age में मेरा जी का weight 70 kg था जोकि actual मेरा weight 58 kg है इस बात की तो कोई भी sensors नहीं बनते है और यह बात सिर्फ 1 inch sensors पर ही apply नहीं होती इससे छोटे जितने भी sensors हैं जो हमें smart phones में देखने को मिलते हैं उन्हें भी इसी तरह से vacuum tube वाले formula को यूज करते हुए measure किया जाता है smart phones के case में आपने देखा होगा कि उन्हें भी inches में ही measure किया जाता है for example Samsung Galaxy S22 Ultra का main camera का sensor size है 1 by 1.33 inches Pixel 6 Pro और Vivo X70 Pro Plus में है 1 by 1.31 inches का iPhone 13 Pro में है 1 by 1.65 inches का main camera sensor size अब क्योंकि इन्हें measure करने का तरीका same way है glass tube वाला तो इनका actual size जो है वो इससे कम रहेगा जो company ने हमें बताया है अब एक 1 inch camera sensor के क्योंकि हमें dimensions पता है तो हम इसकी diagonal निकाल सकते हैं with the help of Pythagoras theorem जो की है 15.8 mm और अगर हमें किसी sensor का वो tube वाला size यानि जो size inches में companies बताती है वो पता हो उसके बाद हम उसका actual size कैसे calculate करेंगे इस बारे में मैंने काफी research करी और मुझे एक website से ये मिला जो भी size हमें दिया गया है उसे अगर हम 2 by 3 से multiply करेंगे तो हमें उसकी approximate diagonal मिल जाएगी let's say हमें Galaxy S22 Ultra के sensor के diagonal calculate करनी है तो हम इसका जो size है 1 by 1.33 inches इसे multiply करेंगे 2 by 3 से तो हमें इसकी approximately diagonal मिल जाएगी जो कि है approximately 0.5 inches लेकिन जो size हमें Samsung नहीं बताया है उसे अगर हम inches में convert करते हैं तो वो आती है लगबग 0.75 inches के असपास तो इन में काफी difference है और इस तरह से आप बागी सभी sensors की भी actual diagonal calculate कर सकते हैं लेकिन एक चीज़ आप ध्यान में रखिए कि जब आप इस formula का use करते हुए किसी sensor की diagonal calculate करेंगे तब आपको results बिल्कुल accurate नहीं मिलेंगे आपको यहां पर fractions में थोड़ा बोड difference हो सकता है इसके ला और इन sensors को DSLR और mirrorless cameras में काम में लिया जाता है अब क्योंकि इनकी एक dimension ही एक inch से जादा है तो obviously इनकी diagonal तो उसे जादा ही होगी लेकिन फिर भी इन sensors को inches में measure नहीं किया जाता पुराने CRT TVs के case में भी ऐसा ही था उन्हें भी उनकी outer body के हिसाब से measure किया जाता था ना कि उनके viewable area के हिसाब से अब let's say आपने 24 inches का कोई CRT TV buy किया अब उसमें जो viewable area है वो आपको 20 inches का ही मिलेगा क्योंकि जो 24 inches है वो उसकी पूरी body का measurement है ना कि उसके viewable area का अब क्योंकि CRT TVs काफे time से आने बंद हो गया है तो जो नए LED TVs हैं उन्हें measure करने का तरीका भी बदल गया है आ शायद आपने भी अभी तक red subscribe button को gray matching नहीं किया है प्लीज कर लीजिए वीडियो अच्छे लगी है तो इसे like भी कर दीजिए and thanks for watching my name is Mayank and I'll see you guys in the next one अब let's say आपने कोई 24 inches का CRT TV buy करिया करिया